हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है दोस्तों। फिर से आप लोगों ने धमाकेदार वीडियो लेके आया। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा चैप्टर नंबर 5 में एक्सरसाइज 5.1 में क्वेश्चन नंबर 4। और क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर दोस्तों बहुत सारे सम्स है, रोमन लेटर 1 से लेकर रोमन लेटर 15 तक दिया हुआ है दोस्तों। हर एक चीज सिखाऊंगा दोस्तों डिटेल में, तो पूरे वीडियो दोस्तों एंड तक जरूर देखेगा दोस्तों हर एक चीज सीखने के लिए। और दोस्तों कहना चाहूंगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके एक अच्छा कमेंट कर देना और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, इससे हर एक लोग कुछ नए नए चीज सीख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन नंबर 4 लेके आया। क्वेश्चन नंबर 4 में रोमन लेटर 1 सॉल्व करेंगे, लेकिन दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग क्वेश्चन को रीड करेंगे कि एक्चुअल में दिया क्या है। और यहां पर दिया है दोस्तों कि which of the following are APs, मतलब आपको एपीज फाइंड करना है, कौन से एपीज है। टोटल रोमन लेटर 15 दिए, मतलब 15 क्वेश्चन दिए, और 15 क्वेश्चन में दोस्तों एक के बाद एक आपको चेक करना है कि कौन सा एपी है। अगर एपी है तो क्या करना है, तो आगे लिखा हुआ है दोस्तों if they form an AP, अगर वो एपी फॉर्म करते हैं तो आपको फाइंड करना है कॉमन डिफरेंस, और क्या करना है दोस्तों राइट 3 मोर टर्म, मतलब और भी 3 टर्म्स आपको फाइंड करना है। मतलब टोटल अगर 4 टर्म दिए हैं तो एक्स्ट्रा 3 टर्म आपको फाइंड करना है, अगर 2 टर्म दिए हैं तो एक्स्ट्रा 3 टर्म और फाइंड करना है। क्लियर हो गया? चलो स्टार्ट करते हैं, बहुत कुछ बता दिया आपको मैंने, ठीक है। यहां पर दोस्तों जो गिवन दिया है वो लिख लेता हूं यहां पर कि a1 equal to 2 और यहां पर a2 equal to 4 और यहां पर a3 equal to 8 और a4 equal to 16, ये लिख दिया मैंने, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, एपी प्रूफ करने के लिए, मतलब एपी है या नहीं है ये पता करने के लिए आपको क्या करना होगा, कॉमन डिफरेंस निकालना होगा। कॉमन डिफरेंस सेम है तो आपका काम हो गया, ठीक है। तो यहां पर मैं लिखता हूं सबसे पहला कॉमन डिफरेंस D1, क्योंकि यहां पर 2 डिफरेंस निकालूंगा मैं, इसलिए D1 और D2 लिखूंगा मैं, ठीक है। तो यहां पर A2 minus A1, तो A2 क्या दिया है दोस्तों, 4 दिया है तो 4 लिखा मैंने, यहाँ पर 2 दिया है, यहाँ पर 2 लिख लिया। 4 माइनस 2 कितना होगा दोस्तों, 2 होगा, ठीक है। ये मेरा डिफरेंस निकला। और एक डिफरेंस निकालूंगा जिसको लिखूंगा मैं D2, तो यहां पर लिखूंगा देखिए A4 minus A3। A4 क्या दिया है दोस्तों, 16 दिया है, तो यहाँ पर 16 लिखूंगा, माइनस यहाँ पर 8 होगा, 16 में से 8 गया तो यहाँ पर 8 बचेगा, ठीक है। अब देखोगे दोस्तों कि D1 is not equal to D2, तो क्या लिखोगे दोस्तों, therefore it is not AP, मतलब ये एपी नहीं है। और आप यहां पर फाइंड करने से बच गए, कॉमन डिफरेंस भी निकालना नहीं है क्योंकि एपी नहीं है, और आपको 3 मोर टर्म वो भी निकालना नहीं है, ठीक है। तो यहां बच गए आप, इतना ही आपका आंसर हो गया। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। रोमन लेटर सेकंड में क्या दिया है दोस्तों, यहां पर 252 372। देखते हैं दोस्तों यहां पर लिख देते हैं, यहाँ पर A1 2 और यहाँ पर A2 आपका 52, यहाँ पर A3 आपका 3, यहाँ पर A4 equal to 72, ये लिख दिया मैंने। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर डिफरेंस 1 निकालेंगे। तो D1 क्या होगा दोस्तों, A2 minus A1, तो A2 क्या दिया है दोस्तों यहाँ पर 52, तो यहाँ पर 52 लिखा मैंने। A1 क्या है दोस्तों यहाँ पर 2, तो 52 में से 2 माइनस करोगे तो आपको यहाँ पर 50 मिल जाएगा, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर D2 निकालूंगा तो A4 minus यहाँ पर A3। A4 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 72 है, तो यहाँ पर 72 लिखूंगा मैं, और A3 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 3 दिया है। अगर आप माइनस करोगे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आपका आएगा 69 आएगा। देख सकते हो आप यहाँ पर D1 is not equal to D2। तो यहाँ पर क्या लिखोगे दोस्तों, therefore it is not AP, ये AP नहीं है। तो ये भी हो गया दोस्तों, बहुत सिंपल था दोस्तों। अब बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर 3 की तरफ बढ़ते हैं। रोमन लेटर 3 में क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पर माइनस में दिया है और नेगेटिव में भी दिया है, ठीक है। बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं दोस्तों, डेसिमल दिया होता है तो टेंशन बिल्कुल मत लीजिए दोस्तों, सिंपल तरीके से सिखाऊंगा आपको मैं। यहाँ पर सबसे पहले लिख लीजिए इंफॉर्मेशन, A1 equal to -1.2, यहाँ पर A2 equal to -3.2, यहाँ पर A3 equal to -5.2 और यहाँ पर A4 equal to -7.2, ये लिख लिया मैंने। अब क्या करेंगे दोस्तों, कॉमन डिफरेंस निकालेंगे। तो यहां पर लिखता हूं D1 equal to A2 minus A1। A2 क्या है दोस्तों, यहां पर देखोगे तो -3.2, यहां पर माइनस, और A1 क्या दिया दोस्तों, माइनस में दिया है, ब्रैकेट में लिखेंगे इसको हम लोग इस तरह से। उसके बाद दोस्तों यहां पर देखिए मैं सिंप्लीफाई करने जा रहा हूं, मैं माइनस माइनस क्या होगा, यहां पर प्लस हो जाएगा, यहां पर 1.2, ठीक है। माइनस प्लस क्या होगा दोस्तों, माइनस होगा, तो बड़े की साइन यहां पर माइनस आएगी, ठीक है। तो 2 में से 2 गया, कितना बचेगा दोस्तों, 0 बचेगा, और 3 में से 1 गया तो यहाँ पर 2 बचेगा, मतलब 2.0। अगर 2.0 को दोस्तों -2 लिखते हो तो कोई गलत बात नहीं है। अब आगे बढ़ते दोस्तों यहाँ पर डिफरेंस 2 निकालते हैं। डिफरेंस 2 का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, यहाँ पर लिखेंगे A4 minus यहाँ पर A3। A4 क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पर देखोगे तो -7.2 और यहाँ पर A3 दिया है दोस्तों -5.2। तो यहाँ पर -7.2 माइनस माइनस क्या होगा दोस्तों, +5.2, ठीक है। माइनस प्लस क्या होगा दोस्तों, माइनस होगा, बड़े के साइन क्या होगा दोस्तों, माइनस की आएगी। तो 7.2 और 5.2 माइनस करोगे तो क्या होगा दोस्तों, यहां पर आपका 2 आ जाएगा। देखिए हो गया। तो यहां पर क्या हो गया दोस्तों, यहां पर आ गया आपका D1 is equal to D2, मतलब क्या है दोस्तों, it is AP, it is an AP, कुछ लिख सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है, लिख दिया। लेकिन यहां पर एंड नहीं हुआ, आपको क्या करना है, कॉमन डिफरेंस निकालना है। तो कॉमन डिफरेंस तो दोस्तों यहां पर निकाल चुके हैं हम लोग, -2 और -2। अब क्या करना है दोस्तों, और एक्स्ट्रा 3 मोर टर्म्स निकालने हैं। तो यहां पर दोस्तों 3 मोर टर्म्स फाइंड करेंगे। तो यहां पर देखो 4 टर्म दिए हैं ऑलरेडी, तो A5 निकालेंगे। तो A5 का फॉर्मूला क्या होगा दोस्तों, A4 plus यहां पर डिफरेंस D। तो A4 क्या है, -7.2, यहां पर प्लस करेंगे, यहां पर डिफरेंस -2 आया है, तो यहाँ पर -7.2, यहाँ पर प्लस माइनस -2, तो क्या होगा दोस्तों -9.2, ये आ गया आपका, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको पता चल गया, देखिए -2 का डिफरेंस है, तो इजीली आप लिख सकते हो दोस्तों A6 क्या होगा, यहाँ पर -11.2 और यहाँ पर A7 क्या होगा दोस्तों -13.2, हो गया आंसर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। अब बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर 4 की तरफ बढ़ते हैं। रोमन लेटर 4 में क्या दिया है, यहां पर देखोगे दोस्तों -10, -6, -2 और यहाँ पर 2 दिया हुआ, डॉट डॉट दिया हुआ, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों क्या करना है आपको, एपी फॉर्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो चेक करना है। तो यहाँ पर लिखता हूं दोस्तों a1 equal to -10, a2 equal to -6, यहाँ पर a3 equal to -2 और a4 equal to 2, ये लिख दिया मैंने। अब निकालेंगे डिफरेंस निकालेंगे हम लोग, तो यहाँ पर d1 equal to a2 minus a1, तो a2 क्या है दोस्तों यहाँ पर -6 है, तो यहाँ पर -6 लिख दिया मैंने। और दोस्तों यहाँ पर माइनस a1 क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखोगे -10, ठीक है, -6 माइनस माइनस क्या होगा दोस्तों प्लस होगा, तो यहाँ पर +10 लिख दूंगा मैं यहाँ पर इस तरह से। और माइनस प्लस क्या होगा दोस्तों आपका माइनस होगा, लेकिन बड़े के साइन क्या होगी यहाँ पर ये प्लस दिया हुआ है, तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों 4 होगा, अभी +4, तो +4 लिखते नहीं है क्योंकि प्लस तो हिडन होता है, ठीक है, ये हो गया। आगे बढ़ते दोस्तों यहाँ पर देखोगे तो हम लिखेंगे d2, d2 में क्या लिखेंगे a4 minus a3। A4 क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर 2 है तो यहाँ पर 2 लिख देता हूं मैं, और a3 क्या है दोस्तों यहाँ पर -2 है तो यहाँ पर -2 लिखता हूं। तो 2 लिखा मैंने, माइनस माइनस क्या होगा दोस्तों प्लस होगा, यहाँ पर 2 आ गया, यहाँ पर 4 आ गया। आप देख सकते हो यहाँ पर आपका कॉमन डिफरेंस दोस्तों सेम हो गया है। तो यहाँ पर लिखता हूं मैं कि d1 is equal to d2, therefore it is a AP। ये क्या है, एपी है। तो एपी है दोस्तों, तो क्या करना पड़ेगा आपको, कॉमन डिफरेंस निकालना होगा। तो कॉमन डिफरेंस तो आपका ये निकल गया आपका। अब क्या निकालना है दोस्तों, 3 मोर टर्म्स निकालने हैं। तो यहाँ पर A4 तो निकाल चुके हो आप लोग, दिया है एक्चुअली, राइट। तो यहाँ पर A5 क्या होगा दोस्तों, A4 plus D होगा। तो A4 क्या होगा दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर 2 है तो यहाँ पर 2 लिखूंगा, डिफरेंस क्या है 4 है, तो यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों 6 आएगा। इसी तरह से दोस्तों A6 find करेंगे हम लोग, A5 plus D से हम लोग A5 6 आया है, डिफरेंस क्या है दोस्तों 4 है, तो यहाँ 4 लिखूंगा, तो ये आ गया 10। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर A7 find करेंगे, A7 क्या होगा दोस्तों A6 plus D होगा। तो A6 क्या है दोस्तों यहाँ पर 10 प्लस डिफरेंस कितना है, डिफरेंस आपका यहाँ पर 4 है, तो यहाँ पर आ गया 14। तो आपके 3 मोर टर्म्स यहाँ पर मैंने निकाल के दे दिया आपको। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये भी आप समझ में आ गया है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों रोमन लेटर 5 की तरफ बढ़ते हैं। रोमन लेटर 5 में क्या दिया है, यहां पर देखोगे दोस्तों 3, 3 प्लस √2, 3 प्लस 2 √2। जब भी रूट के सम आते हैं दोस्तों तो स्टूडेंट डर जाते हैं, अरे कैसे सॉल्व करेंगे। लेकिन दोस्तों इजी तरीके से सॉल्व कर पाओगे। शुरू करिए दोस्तों, अगर शुरू अच्छे से करोगे दोस्तों तो इजीली सॉल्व हो जाएगा। आधे स्टूडेंट क्या करते हैं दोस्तों, यही सोच में पड़ जाते हैं कि किस तरह से स्टार्ट करें, किस तरह से ट्राई करें, हाँ कि कहां से स्टार्ट करें, ये सब सोचिए मत, सबको स्टार्ट करिए, इजीली सॉल्व हो जाएगा, ये गारंटी दे रहा हूं आपको मैं। देखिए यहां पर लिखता हूं मैं A1, ठीक है 3 लिखा मैंने, यहाँ A2 लिखता हूं मैं 3 प्लस √2, यहाँ पर A3 लिखता हूं दोस्तों 3 प्लस 2 √2, यहाँ पर A4 लिखता हूं मैं 3 प्लस 3 √2। क्वेश्चन तो कॉपी कर सकते हो ना इजीली, है ना, तो ये लिख दीजिए। उसके बाद क्या करोगे दोस्तों, डिफरेंस निकालेंगे। तो यहाँ पर लिखूंगा D1, तो फॉर्मूला होगा A2 minus A1। A2 क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखिए 3 प्लस √2 है, माइनस A1 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 3 है, तो यहाँ पर 3 लिख दिया। अगर आप दिमाग लगाओगे और ध्यान से देखोगे तो ये प्लस है 3, ये माइनस 3 है, तो ये दोनों क्या होंगे, कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, √2 आ जाएगा। देखिए आपने डिफरेंस 1 निकाल दिया, रूट होने के बावजूद भी आपने D1 easily निकाल लिया। अब क्या करेंगे दोस्तों, हम निकालेंगे D2 निकालेंगे। तो D2 क्या होगा दोस्तों, A4 minus A3। तो A4 क्या दिया दोस्तों, यहाँ पर देखोगे तो यहाँ लिखा हुआ है 3 प्लस 3 √2 माइनस, ब्रैकेट में रखिएगा, ठीक है, क्योंकि कंफ्यूजन यहाँ पे हो सकता है। तो A3 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 3 प्लस 2 √2, तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों 3 प्लस 3 √2 और यहाँ पर दोस्तों देखोगे माइनस, ये 3 यहाँ पर आएगा, अंदर की साइन चेंज हो जाएगा क्योंकि माइनस बाहर है, तो यहाँ पर माइनस 2 √2। अब ध्यान दोगे तो यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है, यहाँ पर ये 3 है, ये माइनस 3, ये कैंसिल हो गया, 3 √2 माइनस 2 √2, तो √2 √2 सेम है, तो 3 में से 2 जाएगा कितना बचेगा, 1 बचेगा, और यहाँ पर आएगा आपका √2 आएगा, ठीक है। 1 √2 लिखता नहीं हूं मैं क्योंकि 1 लिखने को मतलब नहीं है, तो √2 लिख दिया। इससे क्या पता चला दोस्तों कि therefore d1 is equal to d2, मतलब difference 1 is equal difference 2। इससे क्या होगा दोस्तों, लिखेंगे हम लोग therefore it is an AP, तो लिख दिया हमने। अब यहाँ पर ये होने के बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग 3 मोर टर्म और फाइंड करते हैं। तो 3 मोर टर्म कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे A5 और A5 के बाद लिखेंगे हम लोग A4 plus यहाँ पर D। A4 क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखोगे तो 3 प्लस 3 √2 और आपका डिफरेंस क्या है दोस्तों, √2 है। तो यहाँ पर आपको सिखाया मैंने दोस्तों, यहाँ पर 1 छुपा होता है, राइट, तो 3 प्लस 1 कितना होगा, 4 होगा, तो यहाँ पर 4 √2 हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर A6 क्या होगा, दिमाग लगाइए, सिंपल है। यहाँ पर देखिए 3 √2, 3 2 √2, यहाँ पर 3 3 √3 है, तो यहाँ पर क्या होगा, 3 4 हो गया, यहाँ पर 5 √2, यहाँ पर दोस्तों A7 में क्या होगा, 3 प्लस 6 √2। इस तरह सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर 6 की तरफ। रोमन लेटर 6 में क्या दिया है, यहां पर दोस्तों 0.2, 0.22, 0.222 ये सब दिया हुआ है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों लिखेंगे हम लोग a1 equal to 0.2, यहां पर a2 equal to 0.22 और यहां पर a3 equal to 0.222 और a4 equal to 0.22 4 बार 2 लिखा है, ठीक है। इसका हमें देखना है कि डिफरेंस सेम है कि नहीं है। तो यहां पर दोस्तों d1 equal to a2 minus a1, तो a2 क्या दिया है दोस्तों 0.22 माइनस 0.2 दिया है, तो 0.22 माइनस 0.2 करोगे तो यहां पर 0 तो अपने आप आ जाएगा, तो ये 2 हो गया, ये अगर 2 माइनस करोगे तो 0 हो गया, यहाँ पॉइंट यहाँ पर, तो क्या होगा दोस्तों 0.02 ये हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डिफरेंस 2 निकालोगे तो क्या होगा a4 minus यहाँ पर a3, तो a4 क्या है दोस्तों यहाँ पर 0.42 लिख दिया मैंने, यहाँ पर दोस्तों 0.222 लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों माइनस करता हूं मैं, यहाँ पर 1 2 3 4 4 2 लिख दिया मैंने, यहाँ पर 0.32 लिखेंगे हम लोग, ये 0 साथ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 2 हो गया, यहाँ पर 0 0 0.0, तो यहाँ पर दोस्तों 0.0002 क्या हो गया दोस्तों d1 is not equal to d2।
मतलब क्या है दोस्तों, ये एपी नहीं है। लिखेंगे दोस्तों it is not AP, ये एपी नहीं है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन में समझ में आ गया आपको। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, ये देखिए आपके सामने आ रहा है। यहां पर दोस्तों क्या दिया है, 0, -4, -8 और -12 दिया है, ठीक है, डॉट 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 दिया हुआ है। तो यहां पर दोस्तों लिख लेंगे information a1 equal to 0, a2 equal to -4, a3 equal to -8 और a4 equal to क्या होगा, -12, ये दिया हुआ है। हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर एपी है या नहीं है, इसलिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, कॉमन डिफरेंस निकालना होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों d1 equal to a2 minus a1। तो a2 क्या है दोस्तों, a2 देखोगे आप यहाँ पर -4 दिया है, a1 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 0 दिया है, तो यहाँ पर लिख लेंगे हम लोग -4, ये आपका पहला डिफरेंस आया, ठीक है। दूसरा डिफरेंस निकालेंगे हम लोग d2 equal to a4 minus यहाँ पर a3। a4 क्या है दोस्तों, यहाँ पर -12 है, ठीक है, यहाँ माइनस लगाया और दोस्तों यहाँ पर -8, क्योंकि a3 -8 दिया है। अब यहाँ पर देखोगे तो -12 माइनस माइनस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, यहाँ पर 8 लिखूंगा, माइनस प्लस क्या होगा दोस्तों, आपका माइनस होगा, बड़े की साइन माइनस की और यहाँ पर -4 आ जाएगा। तो इससे पता चल गया दोस्तों डिफरेंस 1 और डिफरेंस 2 दोनों सेम है। तो यहाँ लिखेंगे therefore d1 is equal to यहाँ पर d2, therefore it is AP। ये क्या है दोस्तों, it is AP, मतलब ये एपी है। तो ये एपी है दोस्तों। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हम लोग 3 मोर टर्म्स फाइंड करेंगे। तो 4 टर्म तो ऑलरेडी दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर लिखेंगे A5 लिखेंगे, राइट। तो A5 क्या होगा दोस्तों, A4 plus D होगा। तो A4 क्या है दोस्तों, -12 है, यहाँ पर -4 हम प्लस करेंगे, ठीक है। देखो ध्यान से, -4 प्लस करेंगे मतलब यहाँ पर प्लस दिया इसलिए, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। यहाँ पर माइनस, यहाँ पर 12 प्लस माइनस माइनस, यहाँ पर 4 होगा, तो माइनस माइनस क्या होगा दोस्तों, प्लस होगा, तो यहाँ पर -16 होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर A6 find करना होगा, तो A5 plus यहाँ पर D, तो यहाँ पर दोस्तों देखोगे A6 equal to A5 plus D है, तो यहाँ पर दोस्तों A5 क्या दिया है, -16 है, यहाँ पर दोस्तों प्लस, यहाँ पर D क्या है दोस्तों, -4 दिया है, ठीक है। -16 प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पर माइनस आएगा और दोस्तों माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बड़ी की साइन माइनस की आएगी, तो 16 प्लस 4 कितना होगा दोस्तों, 20 होगा, तो यहाँ पर 20 आएगा, -20। उसके बाद दोस्तों हम निकालेंगे A7 निकालेंगे, फॉर्मूला होगा A6 plus D होगा। A6 क्या निकला दोस्तों, आपका -20 निकला है, यहाँ पर प्लस डिफरेंस दोस्तों -4 है, -20 प्लस माइनस -4 होगा और माइनस माइनस क्या बन जाएगा दोस्तों, प्लस बन जाएगा, और बड़ी की साइन माइनस की आएगी, यहाँ पर 24 लिखेंगे, ठीक है। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर 7 भी हो गया। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों रोमन लेटर 8 की तरफ। ये देखिए आपके सामने यहाँ पर दोस्तों फ्रैक्शन में दिया हुआ है -1/2, -1/2 और -1/2, देख के पता चल रहा है दोस्तों ये एपी है। क्योंकि दोस्तों आप देखोगे यहाँ पर कि a1 equal to a2 equal to a3 equal to a4 जो दिया हुआ है 1/2 माइनस फॉर्म में -1/2 -1/2 -1/2 ये दिया हुआ है, ठीक है। अब देखोगे ध्यान से दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर डिफरेंस 1 निकालोगे तो a2 minus a1, ठीक है, तो a2 क्या दिया हुआ है यहाँ पर -1/2 दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप माइनस करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर a1 क्या दिया है -1/2, अब -1/2 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पर देखोगे तो माइनस प्लस माइनस हो गया तो ये कैंसिल हो जाएगा और क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों देखोगे फिर से दोस्तों d2 निकाल के देखोगे तो a4 minus a3, a4 क्या है दोस्तों यहाँ पर -1/2 माइनस यहाँ पर -1/2 a3, -1/2 minus minus आपका प्लस होगा, यहाँ पर 1/2 कैंसिल होकर जीरो आ जाएगा। मतलब दोस्तों डिफरेंस सेम ही है, डिफरेंस सेम है मतलब क्या होगा दोस्तों, यहाँ लिखेंगे d1 is equal to d2, therefore it is AP। मतलब AP मतलब क्या होगा आपका यहाँ पर a5, a6, a7 जो यहाँ पर 3 मोर टर्म फाइंड करने बोले हैं वहां पर जो सेम ही सेम आएगा, मतलब -1/2 -1/2 -1/2 इस तरह से लिखना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर क्या दिया है दोस्तों 1 3 9 27, ठीक है, इतना दिया हुआ है। अगर ध्यान से देखोगे दोस्तों यहां पर आपका a1 1 होगा, a2 आपका 3 होगा, a3 आपका 9 होगा और a4 क्या होगा दोस्तों 27 होगा। इतना क्लियर। और यहां पर क्या करेंगे दोस्तों, ध्यान दोगे अगर आप तो d1 equal to a2 minus a1, तो a2 क्या है दोस्तों यहां पर देखोगे अगर आप तो 3 है, a1 क्या है दोस्तों यहां पर 1, तो यहां पर आपका 2 आ गया। और यहां पर दोस्तों क्या होगा d2 equal to यहां पर a4 minus a3, तो a4 क्या है दोस्तों यहां पर 27 और a3 क्या है दोस्तों यहां पर 9 है। 27 माइनस 9 क्या होगा दोस्तों आपका 18 आएगा। देखिए ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर डिफरेंस 1 और डिफरेंस 2 इक्वल नहीं है, तो क्या होगा दोस्तों यहाँ लिखेंगे हम लोग कि d1 is not equal to यहाँ पर d2, therefore it is not AP, ये AP नहीं है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर 10th में क्या दिया दोस्तों, ए दिया है, 2a, 3a, 4a, कोई अलग टाइप का क्वेश्चन दिया है। लेकिन टेंशन बिल्कुल मत लीजिए दोस्तों, आपको इजी तरीके से कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखोगे तो आपका a1 क्या है, a है, यहाँ पर a2 क्या है, 2a है, और यहाँ पर a3 क्या है दोस्तों, 3a है, और a4 क्या है दोस्तों, 4a है, ठीक है। इतना क्लियर। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर डिफरेंस 1 डिफरेंस 2 निकालेंगे हम लोग। तो यहाँ पर d1 equal to a2 minus a1, तो a2 क्या है दोस्तों 2a, यहाँ पर a1 क्या है दोस्तों यहाँ पर a, तो यहाँ पर कुछ सॉल्व कर पाओगे, इजीली सॉल्व कर पाओगे। 2a और 1a कितना होगा, a हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर d2 निकालोगे तो a4 minus यहाँ पर a3 करेंगे। a4 क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर 4a, यहाँ पर a3 क्या है दोस्तों 3a, अगर माइनस करो क्या होगा, a होगा। यहाँ पर देखो डिफरेंस सेम आ गया, डिफरेंस सेम आ गया मतलब लिखेंगे यहाँ पर d1 is equal to d2, therefore it is a AP। ये क्या है दोस्तों, ये AP है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन समझ में आ गया। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बाकी है 3 मोर टर्म फाइंड करना है। तो यहाँ पर A4 दिया हुआ है, यहाँ पर A5, A6 और A7 find करना है। अब आप सीख गए हो दोस्तों कैसे फाइंड करना है, बहुत ईजी है। यहाँ पर 4 है तो यहाँ पर क्या होगा 5 है, यहाँ पर 6a, यहाँ पर 7 है, हो गया, सम खत्म हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या दिया है, यहाँ पर दोस्तों स्क्वायर फॉर्म में दिया हुआ है। स्क्वायर फॉर्म में कैसे करेंगे वो भी सिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर लिखोगे a1 equal to a, यहाँ पर a2 equal to a square, यहाँ पर a3 equal to a cube और a4 equal to a power 4, ये लिख दिया मैंने। अब क्या करेंगे दोस्तों, कॉमन डिफरेंस निकालेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों d1 equal to a2 minus a1, तो a2 क्या है दोस्तों, यहाँ पर a square है और a1 क्या है, a है। यहाँ पर कोई सॉल्व नहीं कर सकते, कॉमन निकाल सकते, लेकिन तो कॉमन निकालूंगा दोस्तों तो यहाँ पर a बचेगा और ये a बाहर निकल चुका है तो यहाँ पर 1 बचेगा, ठीक है। यहाँ पर d2 निकालेंगे तो a4 minus यहाँ पर क्या होगा, a3 होगा। a4 क्या है दोस्तों, a4 आपका यहाँ पर देखोगे a power 4 है, ठीक है। a4 अलग है दोस्तों, टर्म 4 और ये a power 4 दिया है, तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, ठीक है। अब a3 क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर a cube होगा। अब देखो यहां पर कॉमन निकालेंगे तो यहां पर मैक्सिमम कॉमन a cube निकाल सकते हैं हम लोग, तो यहां पर एक सिंगल a बचेगा और यहां पर दोस्तों पूरा के पूरा निकल चुका है तो यहां पर 1 बचेगा। अब देख सकते हो दोस्तों यहां पर क्या है, difference 1 is not equal to difference 2, therefore it is not AP, ये AP नहीं है, तो कॉमन डिफरेंस भी निकालना नहीं है और 3 मोर टर्म भी निकालने नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ रोमन लेटर 12 दिया हुआ है। रोमन लेटर 12 में क्या होगा दोस्तों, ध्यान दोगे तो रूट फॉर्म में दिया है और रूट फॉर्म कैसे सॉल्व करते हैं वो आपको बहुत ही अच्छी तरह सिखाता हूं, देखिए ध्यान से। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर a1 क्या होगा, √2, a2 क्या होगा, सिंप्लीफाई करिए तो यहाँ पर जो 8 दिया है इसको सिंप्लीफाई करोगे तो 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 होगा। और देखो यहाँ पर जोड़ी बनाओगे, मतलब रूट के अंदर जब जोड़ी बनता है तो बाहर निकल जाता है और जोड़ी नहीं बनता है तो अंदर रह जाता है। अब ये जोड़ी क्या है समझिए, जोड़ी ये है दोस्तों, इसका इसका जोड़ी बन गया तो ये बाहर निकल जाएगा सिंगल होकर, इसका जोड़ी नहीं बना है वो यहीं पे रहेगा, ठीक है। तो 2 √2 आ गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर a3 कैसे फाइंड करेंगे, √18। अब √18 का दोस्तों सिंप्लीफाई करेंगे, मतलब पूरा उसको स्प्लिट करें, कैसे करेंगे, नहीं आए दोस्तों एलसीएम निकालो, नहीं आए तो एलसीएम निकालो दोस्तों, 2 9 जा 18, 3 3 जा और 3 1 जा। तो यहाँ लिखेंगे दोस्तों 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई बाय 3। अब जोड़ी किसका बन रहा है, 3 का जोड़ी बन रहा है, 3 बाहर निकलेगा, 2 अंदर रह जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर √32 है, तो यहाँ पर a4 क्या है दोस्तों, √32 दिया है, तो यहाँ लिखेंगे a4 equal to √32, और यहाँ पर सिंप्लीफाई करेंगे, क्या लिखेंगे दोस्तों, अगर नहीं आए तो एलसीएम ले लो, अगर कुछ भी नहीं आए तो एलसीएम ले लेना दोस्तों, कुछ भी नहीं मतलब इसमें से, ठीक है, ये सब में से, नहीं तो कुछ भी निकालते रहोगे आप लोग। यहाँ पर दोस्तों 2 1 जा 2, 2 6 जा 12, यहाँ पर 2 8 जा 16, यहाँ पर 2 4 जा 8, 2 2 जा 4 और 2 1 जा 2। कितने बार दोस्तों, 1 2 3 4 5 टाइम्स है, ठीक है। तो यहाँ पर 1 2 3 4 और 5 टाइम लिख दिया मैंने। अब क्या होगा दोस्तों, इसकी जोड़ी बनेगी तो यहाँ बाहर निकलेगा, इसकी जोड़ी बना तो यहाँ पर आ गया, इसकी जोड़ी नहीं बना तो ये रूट में रहा, मतलब 4 √2, ठीक है। इस तरह से दोस्तों ये निकल रहा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है, आराम से सॉल्व करवा रहा हूँ। A1 हो गया, A2 हो गया, A3 हो गया, A4 भी निकला है। अब क्या करेंगे दोस्तों, कॉमन डिफरेंस निकालना है। कॉमन डिफरेंस के लिए दोस्तों ये जो रफ वर्क किया मैंने, इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ पर मैं, और यहाँ पर कॉमन डिफरेंस निकाल के देखते हैं कि ये AP form हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ देखोगे दोस्तों D1 क्या है दोस्तों, A2 minus A1। तो A2 क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखोगे तो 2√2 है और A1 क्या है दोस्तों, यहाँ पर √2 है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर 1 तो छुपा होता है, तो 2 में से 1 गया, कितना बचेगा दोस्तों, यहाँ पर 1 बचेगा। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, आप ध्यान दीजिए, बहुत अच्छी चीज है दोस्तों, यहाँ पर सिंपल दोस्तों √2 होगा, सिंपल √2 होगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे D2 निकालोगे तो A4 minus A3, ठीक है। A4 क्या है दोस्तों, आप देखोगे 4√2 है और यहाँ पर A3 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 3√2 है। तो 4 में से 3 है, कितना बचेगा दोस्तों, 1 बचेगा। और यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, √2 आएगा, मतलब यहाँ पर जो 1 जो है छुपा हुआ है, यहाँ पर 1 छुपा हुआ लिखते नहीं है, तो √2 √2 आ गया। इससे क्या होगा दोस्तों, difference 1 is equal to difference 2 हमें मिल गया। अगर ये मिल गया दोस्तों, यहाँ लिखेंगे कि therefore D1 is equal to D2, therefore it is AP, it is a AP, ठीक है, ये लिख दिया मैंने। अब क्या करेंगे दोस्तों, हमें तो यहाँ पर A1, A2, A3, A4 मिल गए, तो हमें क्या करना है दोस्तों, A5 भी फाइंड करना है, A6 भी फाइंड करना है और A7 भी फाइंड करना है। तो यहाँ पर दोस्तों लिखना पड़ेगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर A5 कैसे फाइंड करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर लिखेंगे हम लोग, ये जो लिखा हुआ है कि A4 plus D, तो यहाँ पर 4 है तो यहाँ पर 4 रूट, यहाँ पर आप 2 लिखोगे और डिफरेंस क्या है दोस्तों, √2 का है। इसको सिंप्लीफाई करना होगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। यहाँ पर आप प्लस करोगे तो 5 √2 होगा और इसको अंदर लोगे रूट के अंदर क्या होगा दोस्तों, 2 मल्टीप्लाई बाय 25 होगा, क्योंकि दोस्तों 5 इंटू 5 अंदर होता है तो बाहर निकल के सिंगल 5 होता है, तो बाहर सिंगल 5 है तो अंदर है क्या होगा, डबल 5 हो जाएगा, मतलब 5 5 ज़ा 25, तो 25 2 ज़ा कितना होगा दोस्तों, √50 होगा। क्या होगा, √50, ठीक है, ये हो गया। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम लोग, हाँ स्पेस बिल्कुल भी नहीं है, ट्राई करते इसमें आ जाए। यहाँ पर A6 क्या होगा दोस्तों, सिंपल हम यहाँ लिखेंगे A5 plus यहाँ पर D। A5 क्या होगा, A5 में दोस्तों अभी √50 मत लिखिए, ये लिखिए, ये वाला लिखिए, 5 √2 लिखिए प्लस यहाँ पर √2। अब 5 प्लस 1 क्या होगा, 6 होगा, तो 6 √2 होगा। उसके बाद दोस्तों 6 को अंदर ले लेंगे हम लोग, क्या होगा 2 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई बाय 6 होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 6 6 कितना होगा, 36 होगा, और 36 मल्टीप्लाई 2 करोगे तो √72 हो जाएगा। ये हमारा A6 आ गया। अब दोस्तों लास्ट में फाइंड करेंगे दोस्तों हम लोग A7 find करेंगे। A7 क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर हम लिखेंगे A6 plus यहाँ पर D। A6 क्या है दोस्तों, यहाँ पर लिखोगे 6 √2 प्लस यहाँ पर √2, यहाँ पर 6 प्लस 1 7 √2 हो गया, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों 7 को अंदर ले लोगे आप तो क्या होगा, दो बार 7 लिखना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो 7 7 या 49 और 49 मल्टीप्लाई बाय 2 करोगे 2 9 या 18, कैरी 1, 2 4 या 8 और यहाँ पर 9, तो मतलब √98। तो ये हो गया आंसर। तो आपको जो निकालने बोला था 3 मोर टर्म, तो निकल गया यहाँ पर A5, A6 और A7 निकाल के रख दिया आपके सामने, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों यहाँ पर रोमन लेटर 13 की तरफ बढ़ते हैं। रोमन लेटर 13 में क्या दिया है दोस्तों, √3, √6, √9, √12 दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों लिखेंगे a1 equal to √3 और यहाँ पर a2 equal to √6 और यहाँ पर a3 equal to √9 और a4 equal to √12। अब इसे सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, तो सिंप्लीफाई करने के लिए दोस्तों यहाँ पर ट्रिक्स सिखा रहा हूँ आपको, ध्यान दीजिए। यहाँ पर √9 का क्या होगा दोस्तों, आपका 3 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर दिया 12 दिया हुआ है तो उसको सिंप्लीफाई करोगे तो 4 3 12, तो 2 √3 हो जाएगा। इतना सिंप्लीफाई कर पाए हम लोग। अब यहाँ पर डिफरेंस निकालेंगे तो d1 equal to a2 minus a1, तो a2 क्या है दोस्तों, यहाँ पर √6 है और यहाँ पर दोस्तों आपका √3 है। इसको तो सिंप्लीफाई कर सकते नहीं हम लोग, इसको एज it is रखना होगा। और यहाँ पर दोस्तों d2 निकालोगे तो a4 minus a3, तो a4 क्या दिया दोस्तों, यहाँ पर 2 √3 दिया है और यहाँ पर दोस्तों देखोगे यहाँ पर तो यहाँ पर 3 आएगा आपका, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सिंप्लीफाई कर पाएंगे, कुछ भी सिंप्लीफाई होगा नहीं, तो दोस्तों आपके लिए ये जो होगा एपी नहीं होगा। तो यहाँ लिखेंगे दोस्तों कि therefore d1 is not equal to d2, therefore it is not AP नहीं है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। तो अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने आ गया है। यहाँ पर क्या दिया है दोस्तों, 1 पावर 2, 3 पावर 2, 5 पावर 2 और 7 पावर 2 दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों लिखेंगे हम लोग, यहाँ पर मैं कलर चेंज कर लेता हूँ यहाँ पर कि a1 equal to 1 power 2 और यहाँ पर दोस्तों a2 क्या होगा 3 पावर 2 और यहाँ पर a3 होगा दोस्तों 5 पावर 2 और a4 क्या होगा दोस्तों 7 पावर 2 होगा, ठीक है। इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो सिंप्लीफाई करोगे दोस्तों यहाँ पर तो 1 का पावर 1 होगा, 3 का पावर यहाँ पर 9 होगा, ठीक है, 3 पावर 2 मतलब 9 होगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, 5 का पावर 2 दिया है तो 5 5 25 होगा और 7 का पावर 2 दिया है तो 49 होगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे दोस्तों, कॉमन डिफरेंस निकालेंगे। तो यहाँ पर d1 equal to a2 A1, तो A2 क्या है दोस्तों 9 है और यहाँ पर 1 माइनस करोगे तो 9 माइनस 1 कितना होगा, 8 होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर D2 निकालूंगा मैं तो 49 माइनस यहाँ पर 25, तो 49 माइनस 25 करोगे तो 9 में से 5 गया तो 4 और 4 में 2 गया तो यहाँ पर 2, तो 24 होगा। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर कॉमन डिफरेंस सेम नहीं हुआ है, मतलब यहाँ पर D1 is not equal to D2 हुआ है, मतलब therefore it is not AP, AP नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। अब दोस्तों लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, मतलब रोमन लेटर 15। तो 15 में क्या दिया दोस्तों, देखोगे यहाँ पर 1 पावर 2 5 पावर 2 दिया है। तो यहाँ पर a1 क्या करूंगा दोस्तों, मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो यहाँ पर आएगा 1 आएगा। यहाँ पर a2 दिया है, 5 का स्क्वायर दिया है, तो 5 5 का कितना होगा, 25 होगा। यहाँ पर दोस्तों a3 क्या दिया है, a3 आपको यहाँ पर 7 पावर 2 दिया है, तो 7 7 का कितना होगा, 49 होगा। और यहाँ पर a4 क्या दिया दोस्तों, ये 7 पावर 3 नहीं है, कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर 73 ही दिया हुआ है, ठीक है, तो ये 73 होगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर लिखते हैं हम लोग d1 equal to a2 minus a1। तो a2 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 25 माइनस 1, तो यहाँ पर 24 आएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपका d2 क्या निकालेंगे हम लोग, a4 minus a3। तो a4 क्या है दोस्तों, यहाँ पर 73 है और यहाँ पर 49 है, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर 73 माइनस 49 मतलब यहाँ पर 6 होगा, यहाँ पर आपका 1 आएगा तो 13 हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर 4 होगा, 6 में से 4 जाएगा तो 2 होगा, तो यहाँ पर 24। अरे ये तो आपका कॉमन डिफरेंस सेम आ गया, तो सेम आ गया दोस्तों। तो यहाँ पर लिखेंगे और आप क्या करोगे दोस्तों, यहाँ पर लिखोगे कि therefore d1 is equal to d2, therefore it is a AP। ये क्या है दोस्तों, AP है। और AP है तो क्या करना दोस्तों, 3 मोर टर्म्स फाइंड करने हैं। तो यहाँ पर आप A5 find करो, A5 क्या करोगे ध्यान दीजिए, सिंपल दोस्तों A4 plus D। तो A4 क्या है, 73 है, प्लस आप 24 यहाँ पर प्लस करोगे, 3 प्लस 4 7, 7 प्लस 2 9, 97 आ गया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों A6 find करोगे तो यहाँ पर A5 plus यहाँ पर D करना होगा। A5 क्या है दोस्तों, 97 है, 24 यहाँ पर लिखेंगे, 7 प्लस 4 11 हो गया, कैरी 1 गया तो 9 प्लस 1 10, और 10 प्लस 2 कितना होगा, 12 होगा, तो 121 होगा। उसके बाद दोस्तों A7 find करेंगे तो A6 plus D होगा, तो यहाँ पर 121 प्लस 24 मतलब दोस्तों 4 प्लस 1 5 हो गया, 2 प्लस 2 4 हो गया, यहाँ पर 1 आ गया। देखिए दोस्तों 3 मोर टर्म्स भी फाइंड कर लिया हम लोग ने। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। तो एक लाइक एक कमेंट करते हो दोस्तों तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि ऐसे वीडियो आपके लिए बना सकूं। तो फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye dear student.